दूमस्केर की आपचल टीवी का खाष राभुल का अदने पर देख रहे हैं आप मैं हूं आपके साथ पूछा राहूल गानदी की अन्याइ यात्रा का बहार में आज अंतिम दिन रहा जहा राहूल गानदी क्यामुर्जिले की रास्ते उत्रप्रदेश में एंट्री ले चुकी है आज यूपी में प्रियांका गांधी भी यात्रा में शामल होने वाली थी पर प्रियांका गांधी की तब्यत खराब होने के कारण उन्हें अस्पताल में भरती कराना पड़ा जिस कारण प्र्यांक का यात्रा में शामिल नहीं हो पाई पर यूपी में एंट्री लेने से पहले ही राहूल गांदी को बड़ा जटका लग गया 17 परवरी को यात्रा उत्रदेश के बदोही में पहुँच रही है लेकिन राहूल गांदी के काफिले को ठहरने के लिए प्रशासन से अनुमती नहीं विले अब राहूल अपने काफिले समेट मुन्शी लाठपूर के खेत में रुकेंगे तो बिहार से होते हुए यूपी पहुचे राहूल गांदी को क्या-क्या जटके लगे हैं बताएंगे आपको साथी बैंक खाते फ्रीज होते ही कॉंग्रोस पार्टी ने राहूल गांदी ने किस तरह से आज बबाल काटा उस पर भी चर्चा करेंगे मेरे साथ स्टूडिय में मौझूद है क्यापटल टीवी के एक्सक्योटिव एडिटर राजीर जी सर आपका बहुत बहुत स्वागर दे हैं शुरुआत बिहार से ही करते हैं क्योंकि आज बिहार में आखरे दिन रहा ते जस्पर यादव यात्रा में शामिल हुए दुनों की तस्वीरे आई सार्थी भी बने क्या संदेश देना चाह रहे थे जिसके सार्थी दुर्योधन हो उसकी पराजय तो सभाविक हो जाती है अगर देखा जाए तो सार्थी दिशा निर्देश देता है दिशा दिखाता है इसलिए भगवान स्रिक्रिश ने पूरे महावारत के युद्ध के दौरान अरजुन के सार्थी बनने का प्रण लिया और वो शस्त्र ना उठाने के बावजूद पूरे महावारत के युद्ध के दौरान केंद्र में बने रहे अब जब शार्थी कौन है तेजस्वी यादब जिसके अपना भविस अंधेरे में जिसको सहारा चाहिए होता है कभी भी सत्ता में आने के लिए नितीश कुमार जैसे लोगों का वो सार्थी राहुल गांदी को क्या दिशा दे सकता है बिहार के अंदर अगर तिजस्वी यादब दिख रहे हैं उसमें भी सासाराम में औरंगाबाद में अगर देख रहे हैं राहुल गांधी के साथ तो कौश जो कि औरंगाबाद सासाराम के छट्रों में कभी सांसद बना पाती थी जगजिवर राम, कायरिया और मीरा कुमार भ बार बार कास सेंसर कास सेंसर की बात कर रहे हैं राउल गांदी यह समझ नहीं पा रहे हैं कि जहां पर जातिय जनगन्ना हो चुकी है वहां हम जातिय जनगन्ना की बात क्यों कर रहे हैं अब रिजर्वेशन की बात कीजिए रिजर्वेशन तो सबको मिली रहा है सदिकारी बन चुके हैं जिनके घरों में अब रिजर्वेशन की जरूरत नहीं है आगे बढ़ने के लिए उन लोगों को इस दायरे से कैसे निकाला जाए यह लेयार्ड रिजर्वेशन की बात हो रही है पिये मोदी ने इसलिए इसारा किया था एक कर पूरी ठाकुर को भारत रहत दो जो लेयर्ड रिजर्वेशन की बात करते थे कि हर वर्ग में अलग अलग तरीके से उन OBC की जातियां जो मजबूत हो चुकी है उसके लिए कितना होगा और उसमें महिलाओं के लिए कितना होगा और सवर्ण गरीवों के लिए कितना रिजर्वेशन होगा यह सारी परकेलपना तो धीरे धीरे पूरी हो रही है तो अभी राहुल गांदी बिहार में जैसा इंपक्ट दिखा के आये हैं उससे तो लगता है कि कॉंग्रेस के लिए बिहार में अगले चुनाब के अंदर एक सीट जो पिछली बार मिले थी वो भी नहीं मिल पाएगी अब उत्तर परदेश में आयेंगी उससे पहले एक हंगामा क्रियेट कर दिया हंगामा क्या था ये एक विक्टिम कार्ड खेलने की कोशिश थी क्योंकि कॉंग्रेस से जानती है कि आईटी ट्रिब्यूनल के साथ नेगोसियेशन विवेक टनका कर रहे हैं लिगल मामले के कॉंग्रेस प रहत देगी लेकिन कुछ समय के लिए अगर निगोसियेशन से पहले आपने जो आधार दिया था उसके नुसारे फ्रिज किया गया तो ये बवाल खड़ा करने की क्या जरुवत लेकिन बवाल थोड़ा नहीं बहुत जादा बवाल देखने को मिला कारेकरता सड़क तो उतर रहुल गांदी ने खुद लंबा चोड़ा ट्वीट किया सारे बड़े निता बहार आ गये थे मीडिया की सामने बयान बाजी कर रहे थे ऐसा क्या हो गया कुछी घंटों में लेकिन ये जो बवाल खड़ा करने के लिए प्रेस कॉंफरेंस किया अभी ट्रिजनर है कोशाध अजय माकन खुद ही पार्टी छोड़ने वाले हैं ऐसा संकेत मिलने वाला है कुछ दिन में ही संकेत मिलेगा कि अजय माकन अब कॉंग्रेस में ज्यादा दिनों तक रहेंगे नहीं क्योंके साथ एक के बाद एक एक दोखे हो रहे हैं कॉंग्रेस की भीतर और इसलिए जितन अजय माकन का भी नाम है अशोक तबर जो हर्याना के नेता कॉंग्रेस के परदेश अध्याप से रह चुके थे उन्होंने कॉंग्रेस छोड़ने के बाद आम आदमी पार्टी जोएन की फिर भारतिय जन्ता पार्टी में आ गए अशोक तबर जो हैं उनकी शादी हुई है इनकी भतीजी से अजय माकन की बतीजी से जो ललित माकन जिनके नाम पर ये राजनीती करते हैं और उनके परिवार से उनका संबंध है जो कि अभी भारतिय जन्ता पार्टी में आये हैं अब अजय माकन की स्थिति देखिए अभी मीडिया के सामने आके ऐसे बड़ी बड़ कर रहे हैं कि कॉंग्रेस जैसे लगता है कि अब ट्रेजरर बनने के बाद पूरा पैसा कॉंग्रेस का इने के खाते में चला जाएगा इनके साथ क्या हुआ कॉंग्रेस में पिछली बार राजसभा का चुनाव हुआ 2022 में हरियाना से इने उमिद्वार खड़ा कर दिया गया कॉंग्रेस को पता था कि हरियाना में एक एक्स्ट्रा उमिद्वार भारतिय जंता पार्टी ने अपने समर्थन से खड़ा किया है जेजेपी के साथ समर्थन दे के कार्तिके सर्मा को हुआ क्या रिजल्ट नतीजे को समर्थन मिला भाजपा का जेजेपी का और साथी कॉंग्रेस के कुछ नेताओं का जो क्रॉस वोटिंग कर रहे हैं इस बार फिर से वैसे ही दलदल में ढखेल दिया गया अजय माकन को अजय माकन को उमिद्वार बनाया गया है करनाटक से करनाटक में राज्यसभा की चार सी बनाया हैं कि कॉंग्रेस से या भी पक्ची पाडियों से एक सिट चीन सके और करनाटक भी वही स्थिति में है वहां पर चार सी पांच उमिद्वार तीन भारतिये जंट्र ये कॉंग्रेस के एक जडीयस के बहारतिये जनता पार्टे के कलकुल हेसा बन गया है अजय माकन हारने वाले हैं तीन में से दो उमिदवार जो हैं सेद नासिर हुसेन और चंदरसेखर, सीजी चंदरसेखर वो दोनों करनाटक के हैं अब करनाटक कॉंग्रेस में इस बात को लेकर हंगामा चल रहा है कि हर बार राज्य सभा के चुनाब में ये बाहर के उमिदवारों को हमारी राज्य में क्यों भेज देती है कॉंग्रेस पार्टी अजय माकन बाहरी उमिदवार है और इसका फायदा जेडियस ने उठाया जेडियस ने भारतिय जनता पार्टी के समर्तन से एक एक्स्ट्रा उमिदवार दे दिया जो स्थानिये है पहले राजसभा सामसद रह चुके है और कुपेंदर रेड़ी के उमिदवार बनाने के बाद ही कॉंग्रेस में 20 फोर्टक किस्तिती होगी आजया माकन का हार ना लगबगता है क्योंकि 135 विधायक ऐसे है और 45 विधायकों की जरूरत है एक राजसभा सीट के जो जेडियस के उमिदवार को समर्थन देंगे 19 जेडियस के बिधायक यानि कि 40 तो इसके पास खुटते है चार जो छुटी छुटी पार्टियां है उनके पास है वो लोग भी इसको समर्थन देने के लिए तयार है और कॉंग्रेस के अंदर जो करनाटक में इस्तिती है ब पतलब इस बार फिर से अजय माकन की हार ये जो बार बार इनको ऐसे जगह पर राजसभा के लिए भेजा जाता है जबकि सुनिया गांधी के लिए हिमाचल परदेश में बात चित हुई तो हिमाचल परदेश से भी खड़ा नहीं किया हरियाना और पंजाब और दूसरे रा बार कन को भटकाया जा रहा है और ये इस बार जो हार गए तो फिर इनके इस्थिति वैसे ही है शोक चौहान जैसे इस्थिति हो जाएगे शोक चौहान राजसभा में और इतने दिनों तक अजय माकन चिलम पो मचा रहे हैं वो राजसभा से बाहर तो कोशा अध्यक्ष बन इन लोगों ने प्रेस काउंट किया उस समय यह भी बता रहे हैं एक लाइन के अंदर कि हमारे जो लिगल टीम है वीवेक टंका अदन को ननका नेत्रित्प कर रहे हो नेगोशीयट कर रहे है launching तरीबून तब गुल कर दिया लगया है अब सभाने वाले नहीं है हम लड़ेंगे हमारी जीत होगी हाँ हाँ बिलकुल ये तो लड़ी रहे हैं 2014 से अब तक लड़ी रहे हैं इनका पेसंस देखिए हारते हारते भी हम हारेंग नहीं डरेंग नहीं डरते डरते भी ये कहते हैं कि हम डरने वाले नहीं हैं अब कैसे डरोगे अब हर जगह पर तुम्हारी फजीहत हो रही है उत्तर परदेश आने से पहले प्रियंका गांधी बीमार पड़ गई है आखिरकार प्रियंका गांधी यह चंदवली बारे एरिया में क्यों नहीं जा रही है क्या राय बरेली अमेटी वाले एरिया में ही जा घूम घाम के आई पूरी यात्रा के दौरान वो नहीं रही और कहां कहां घूम के आई अपने प्लानिंग करके आई उसके बाद राजस्थान जाने के लिए मम्मी के सा जाने के लिए ठीक थी और जैसे ही उत्तर परदेश में यात्रा एंट्री की तो पहला दिन हम बिमार पड़ गए हैं बाद में प्रजिंस दिखा देंगे कि हम भी इसमें शामिल मेरा आखरी सवार आप से यह है कि अलग-अलग राजियों में होते वे अभी यात्रा यूपी में अंट्री ले चुकी है एक रात्री विश्राम के लिए जो जगा निर्धारित की गई थी वहां बुझ कर इस यात्रा को कंट्रोवर्सियल बनाने के लिए ऐसे ऐसे काम करती है मीडिया में खबर आई कि प्रशासन ने अनुमती नहीं दी प्रशासन क्यूं एक पार्टी की यात्रा के लिए सरकारी जगह जमीन या कॉलेज स्कूल का स्थान देगी जहां पर आप जाओ भ पर इच्छा चल रही है तो ऐसे समय में यह तो किया ही जाएगा कि आपको सारजनिक जगह नहीं दी जाएगी आप किसी नीजी प्रपर्टी में रुको कोई मना कर रहा है शादी के लिए सब लोग कहें कि नहीं सरकारी गेस्टाउस ही बुको आपके लिए मेरेज हॉल बने होटल है हर जगह पर आप रुकनी के विवस्था कर सकते हैं करोडो रुपया यह बस में कंटेनर में यह सारे चीजों में खर्च कर सकते हैं तो रेंट पे जगह ले लो जहां जहां आपको रुकना है सरकारी जमीनों को उपयोग करने के लिए क्यों दिया जाएगा अभी य जोगी अभी शांत बैठे हैं क्योंकि यह जानते हैं राहुल गांधी कि यह पुरवांचल से होता हुआ बनारस से होता हुआ अगर हम जब तक पश्चिम उतर परदेश में नहीं आएंगे हमारी आफ़ाज जीरो है यह कंट्रोवर्सी क्रियेट करने की कोशिश करेंगे प एक रकस क्रियेट करो ऐसा महौल तैयार करो कि हम मुसल्मानों के अधिकारों के लिए ड़ड़ रहे हैं अब यहां पर समस्या योगी के लिए नहीं है समस्या अखलिस यादव के लिए है जो कह रहे हैं हम यात्रा में जाएंगे जाओ यात्रा में और तुम जिसको अपना बड़ा बोट बैक मांगते हो उसी में से नमारी करेगा और उसके बाद तुम चिलाओगे उसी तरह जैसे ममता बनर जी अभी तक चिला रही है कि कॉंग्रेस वाले आके हम मुसल्मानों को में फूट डालने के कोशच कर रहे हैं बहुत बहुत धन्यवाद सर समझाने लिए तो इंकम टेक्स विभाद में कुछ घंटों के लिए कॉंग्रेस पार्टी के बैंक खातों को फ्रीज किया तो हाहकार मच गया राउल गांदी ने जमकर भवाल काटा ट्वीट कर लिखा कि डरो मत मोदी जी कॉंग्रेस धन की ताकत का नहीं जन की ताकत का नाम है हम तानश चाही के सामने ना कभी जुके हैं ना जुकेंगे भारत की लोकतंत्र की रक्षा के लिए हर कॉंग्रेस कारेकरता जी जान से लड़ेगा हलांकि एकाउंट को अनफ्रीज भू बाद में कर दिया गया की का她 इसने इसे लोगतंत्र फ्रीज करार देते वे जम कर उत्पात भी मचाया इस पर आप अपनी राए कमेंच कर लिखें देख तेरे क्या पचल टीवी नमस्कार